आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं महानिदेशक स्कूल शिक्षा कंचन वर्मा जी का ये आदेश है और यह आदेश प्राचार्य उप शिक्षा निदेशक जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान समस्त जनपद उत्तर प्रदेश के साथ साथ जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश के लिए दिया गया है। इस आदेश के डेट की बात करें तो 10 अक्टूबर 2024 को यह आदेश जारी किया गया है। आदेश के विषय की बात करें तो दिनांक 4 दिसंबर 2024 को प्रस्तावित परख राष्ट्रीय सर्वेक्षण 2024 के संबंध में ये आदेश जारी किया गया है। दोस्तों, इस आदेश में आगे बताया गया है कि उपयुक्त विषयक सचिव शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग के अर्धशासकीय पत्र दिनांक 18 सितंबर 2024 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जो परख राष्ट्रीय सर्वेक्षण 2024 के आयोजन के संबंध में है। उक्त पत्र द्वारा अवगत कराया गया है कि एनसीईआरटी नई दिल्ली द्वारा दिनांक 4 दिसंबर 2024 को कक्षा 3, कक्षा 6 एवं कक्षा 9 में परख राष्ट्रीय सर्वेक्षण 2024 का आयोजन कराया जाएगा। उक्त सर्वेक्षण नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क में उल्लिखित उद्देश्यों के परिप्रेक्ष्य में कराया जाना प्रस्तावित है। उक्त सर्वेक्षण हेतु प्राथमिक विद्यालयों के लिए कक्षावार विषय, प्रश्नों की संख्या एवं समय निम्नलिखित विवरण अनुसार निर्धारित किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे आइए हम विवरण देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ इस चार्ट को आप देखते हैं तो यहाँ पे कक्षा तीन के लिए दिया गया है और यहाँ कक्षा छह के लिए दिया गया है। कक्षा तीन में विषय की बात करें तो यहाँ पे लैंग्वेज दिया गया है, उसके अलावा मैथमेटिक्स है, उसके अलावा द वर्ल्ड अराउंड अस है और ये 45 क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे कक्षा तीन में और 90 मिनट का समय दिया जाएगा। वहीं अगर बात करें क्लास सिक्स के लिए तो यहाँ पे लैंग्वेज होगा, मैथमेटिक्स होगा, द वर्ल्ड अराउंड अस होगा और इसके अलावा इक्यावन क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे, समय होगा 90 मिनट का। तो इस तरह से इसका स्ट्रक्चर होगा। अब यहाँ इसी संदर्भ में आगे बताया जा रहा है कि उक्त के संबंध में निम्नवत निर्देशित किया जाता है। इसमें पहला निर्देश है, सर्वेक्षण हेतु चयनित विद्यालयों की सूची एनसीईआरटी नई दिल्ली द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। और यहाँ दूसरे बिंदु में बताया गया है कि सर्वेक्षण ओएमआर आधारित होगा तथा सर्वेक्षण हेतु छात्र प्रश्नावली, अध्यापक प्रश्नावली एवं विद्यालय प्रश्नावली भी होगी। तीसरे बिंदु में बताया गया है कि विद्यालय स्तर पर सर्वेक्षण निष्पक्ष एवं पारदर्शी ढंग से आयोजित कराए जाने का उत्तरदायित्व प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, जिला विद्यालय निरीक्षक एवं जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी का होगा। चौथे बिंदु में बताया गया है कि छात्र छात्राओं द्वारा ओएमआर सीट में त्रुटियां न हो, इस हेतु परिषदीय विद्यालयों के कक्षा तीन एवं कक्षा छह के छात्र छात्राओं को दिनांक चार दिसंबर 2024 के पूर्व प्रत्येक शनिवार के दिन प्रश्न पत्र एवं ओएमआर सीट भरने के संबंध में अभ्यास कराया जाए। सुलभ संदर्भ हेतु ओएमआर सीट का प्रारूप संलग्न है। यहाँ पांचवें बिंदु बताया गया है कि कक्षा तीन एवं कक्षा छह के छात्र छात्राओं को ओएमआर सीट पर अभ्यास कराए जाने के लिए विद्यालय कंपोजिट ग्रांट से ओएमआर सीट की फोटोकॉपी कराए जाने हेतु प्रति विद्यालय अधिकतम सौ रुपए की सीमा तक व्यय किए जाने की अनुमति प्रदान की जा रही है। अर्थात प्रत्येक शनिवार के दिन बच्चों को अभ्यास कराने के लिए आप फोटोकॉपी ओएमआर सीट की निकलवा सकते हैं और उसके लिए आप अपने कंपोजिट ग्रांट से सौ रुपए तक की धनराशि खर्च कर सकते हैं। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं।
दोस्तों, इस आदेश के दूसरे पेज पे हम आ चुके हैं और यहाँ छठे बिंदु में बताया गया है कि परख राष्ट्रीय सर्वेक्षण में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए उत्कृष्ट शैक्षणिक वातावरण का सृजन किया जाए तथा आवश्यकता अनुसार छात्र छात्राओं को रेमेडियल शिक्षण भी कराया जाए। आगे बताया गया सातवें बिंदु में सर्वेक्षण के आयोजन हेतु विस्तृत दिशा निर्देश एवं गाइडलाइंस एससीईआरटी उत्तर प्रदेश द्वारा पृथक से प्रेषित किए जाएंगे। अर्थात एससीईआरटी उत्तर प्रदेश के द्वारा अलग से एक लेटर जारी किया जाएगा और उसमें पूरी गाइडलाइंस दी जाएगी कि आपको कब कैसे क्या करना है। आठवें में बताया गया है कि जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा सर्वेक्षण संबंधी कार्यों को सफलतापूर्वक संपादित कराए जाने में प्राचार्य डायट को अपेक्षित आवश्यक सहयोग प्रदान किया जाएगा तथा इस महत्वपूर्ण कार्य को समय अंतर्गत संपादित कराया जाएगा। नौवां जो कि लास्ट बिंदु है, इसमें बताया गया है कि उक्त सर्वेक्षण के आयोजन के संबंध में निदेशक एससीईआरटी उत्तर प्रदेश द्वारा समय समय पर निर्गत दिशा निर्देशों के अनुसार प्राथमिकता पर समयबद्ध कार्रवाई सुनिश्चित कराई जाए। अतः निर्देशित किया जाता है कि दिनांक 4 दिसंबर 2024 को कक्षा 3, कक्षा 6 में परख राष्ट्रीय सर्वेक्षण 2024 के आयोजन हेतु समन्वय स्थापित करते हुए समस्त कार्रवाई प्रतिबद्धता, पारदर्शिता तथा गोपनीयता के साथ समयबद्ध रूप से नियमानुसार सुनिश्चित कराई जाए। भवदीया कंचन वर्मा, महानिदेशक स्कूल शिक्षा। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप जानते हैं कि 4 दिसंबर 2024 के लिए सर्वे कराने की बात कही जा रही है और कहीं कहीं एससीईआरटी के गाइडलाइन का इंतजार करना होगा। जो भी एससीईआरटी की तरफ से गाइडलाइन इस संदर्भ में जारी की जाएगी, हम आपको अपडेट करते रहेंगे। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो विभाग की खबरों से अपडेट रहने के लिए इस वीडियो के नीचे लिखे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ऑल वाले ऑप्शन के साथ, ताकि मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।